और BBC documentary विवात पर अब कांग्रिस नेता राहुल गांधी भी बोल पड़े हैं उन्होंने अपना बयान दिया है और उन्होंने कहा है कि सच को बाहर आने की बुरी आदत है जबकि उन्होंने गांधी की हत्या की थी ये उनका बयान था इसके बाद अब लगातार BBC documentary को लेकर विपक्ष की तरफ से जो हमले हैं वो किया जा रहा है हंगामा जो है वो किया जा रहा है इस बीच राहुल गांधी के बयान भी सामने आ गया है इस पर जादा जानकारी के लिए सीधा चलते हैं हमारे सयोगी शेकर जी के पास शेकर जी लगातार ये बयान जो है वो सामने आ रहे हैं अब कॉंग्रेस की तरफ से जो उनकी नेता है राहुल गांधी वो भी इस पर बोल पड़े जे बिल्कुँ चेटल लगातार इस बात का इंतजार था कि इस पूरे मामले पर राहुल गांधी ये फिर कॉन्गरेस के जो लिडिंग पोजिशन में है सोनिया गांधी हो गई राहूल गांधी प्रियंका गांधी गांधी परिवार जो है उसका इस पर क्या रियक्शन हो सकता है क्योंकि फिछले दिनों जो है वो कॉंग्रिस पार्टी पर इस तरह के आरोप लगते रहे कि उनकी जो राजनीती है वो तुस्टी करण की राजनीती कि मैंने राहूल गांधी को मार दिया आज भी उन्हों जब प्रेस से बात की तो उन्हों ने यही कहा कि राहूल गांधी आपके मन में है मेरे मन में अब राहूल गांधी नहीं है लेकिन इसे ही लेकर BBC डॉक्यूमेंटरी पर भी राहूल गांधी ने बात की क्योंकि लगाता उन्होंने कहा है कि अगर आपने शास्त्रों को पढ़ा होगा तो आपको पता चलेगा कि आप चाहे ED लगा लिजे, CBI लगा लिजे, आप कुछ भी लगा लिजे, आप सच को दबा नहीं सकते हैं। लेटर भी लिखा है जिसमें उन्होंने इस बात को आपती जटाई इस बात को लेकर कि भारत की और भारत के प्रदान मंतरी की छवी को बिगारने की कोशिश की जा रही है। जी, जी बिल्कुल लिक्या, शेकर जी आप एक बार राहूल गांधी के वो पूरा बयान हूबहू, एक बार हमारे दर्शेवा बता सकते हैं, क्या कुछ उन्होंने अपने बयान में कहा है। जी, बिल्कुल रहूल गांधी से सवाल पूछा गया कि BBC की डॉक्यमेंटरी पर आप अपनी राय अगर देना चाहेंगे तो आप क्या कहेंगे। इसी की जवाब में रहूल गांधी ने कहा है कि अगर आपने हमारे शास्त्रों को पढ़ा है या आपने भगवत गीता या उपनिश्दों को पढ़ा है तो आप देख सकते हैं कि सच्चाई हमेशा सामने आती है। तरह की पाबंदी, दमन और डराने वाले लोग सच्चाई को सामने आने से नहीं रोक सकते हैं। उस पर ये जो पूरा घमासान है वो मचा हुआ है, BBC पर आरोप है कि उसने अपने इस डोक्यमेंटरी के जरिये भारत के प्रधानमंद्री नरिंदर मोदी की जवी को खराब करने और भारत की जवी को खराब करने के लिए पूरा प्रोपगेंड़ा जो है, वो रचा है, वो जब पत्रकार ने सवाल पूछा उन्होंने ये बयान दिया